हाय गाइस, सबका स्वागत है The Nutri Girl चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक हमारा काफी इंटरेस्टिंग वीडियो। आज मैं आपको बताऊंगी जो एक बड़ा सवाल है सब लोगों के दिमाग में कि कौन सा फोन लेना चाहिए इन दो डिवाइसेस के बीच। पहला है हमारा सैमसंग का S22 और दूसरा है हमारा iPhone 13। दोनों ही हमारे काफी पॉपुलर डिवाइसेस हैं और सब लोग कंफ्यूज है कि कौन सा फोन रहेगा बेस्ट। दोनों मेरे खुद के खरीदे हुए डिवाइसेस हैं और दोनों डिवाइसेस को मैंने काफी दिन यूज किया है और आज मैं आपको बताऊंगी कि दोनों में से बेस्ट आपके लिए कौन सा रहेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको सीधा सीधा आंसर दे दूंगी कि दोनों में से आपको किसके लिए जाना चाहिए। इधर उधर की हम बात नहीं करेंगे, कुछ घुमा फिरा के बात नहीं होगी, बट रियल लाइफ एक्सपीरियंस में आपके लिए कौन सा फोन बेस्ट रहेगा ये मैं आपको बताऊंगी आज इसी वीडियो में। तो फटाफट से करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट करें। सबसे पहले तो बात करें दोनों डिवाइसेस के प्राइस के बारे में, तो यहाँ पे दोनों ही हमारे सत्तर हजार रुपए के बजट में आते हैं। कुछ लोग कहेंगे आईफोन जो 13 है ये हमारा अस्सी हजार का था, बिल्कुल अस्सी हजार का था, इसका प्राइस ड्रॉप हो गया है और दोनों अब हमारे सत्तर हजार रुपए के प्राइस में आ चुके हैं, मतलब अब बिल्कुल सेम टक्कर में है। अब इसके साथ आगे अगर हम बात करें दोनों डिवाइसेस के बिल्ड के बारे में, तो यहाँ पे दोनों ही हमारे फ्लैगशिप प्रीमियम डिवाइसेस हैं, जिसके अंदर दोनों में ही आपको मिलती है ग्लास बॉडी और एल्यूमिनियम फ्रेमिंग। हाथ में होल्ड करने में दोनों डिवाइसेस आपको प्रीमियम फील होंगे। वैसे देखा जाए तो यहाँ पे हमारे पास जो प्रोटेक्शन है वो भी आपको टॉप नॉच मिलती है। मतलब S22 में हमें मिल जाती है यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस की प्रोटेक्शन और एप्पल में हमको मिल जाती है यहाँ पे सिरामिक शील्ड की प्रोटेक्शन। तो आपको दोनों डिवाइसेस में प्रोटेक्शन भी बढ़िया मिल गई, डिवाइसेस आपको प्रीमियम लगेंगे, सॉलिड लगेंगे हाथ में होल्ड करने में। पर्सनली मैं अगर आपको बताऊं तो iPhone 13 मुझे हाथ में होल्ड करने में ज्यादा ग्रिपी लगता है और ज्यादा बेटर लगता है। वैसे देखा जाए तो यहाँ पे एक छोटी सी कंफ्यूजन क्रिएटेड है कि हमारा जो Samsung S22 है ये एक कॉम्पैक्ट डिवाइस है, कॉम्पैक्ट साइज में आया है। वैसे मैं आपको क्लियर करूं, कॉम्पैक्ट साइज जो होता है वो है हमारा iPhone 13 mini का, ये कॉम्पैक्ट साइज है, इसको हम एक कॉम्पैक्ट डिवाइस बोल सकते हैं। एप्पल तो हमें देता है ये चीज, एंड्रॉइड्स में इस साइज का आपको कोई फोन नहीं मिलता। जो ये हमारा S22 है ये एक्चुअल में आपके हमारे iPhone 13 के बिल्कुल बराबर आता है। दोनों आप देख सकते हैं कि सेम हमारे साइज के डिवाइसेस हैं, जो कि, कि थोड़ा सा कॉम्पैक्ट हमको कह सकते हैं, लेकिन एक्चुअल कॉम्पैक्ट साइज से ये लोग बड़े हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं iPhone 13 mini के COMPARISON में हमारा ये S22 थोड़ा बड़ा डिवाइस है। मतलब एंड्रॉइड्स में हमारे पास एक्चुअल कॉम्पैक्ट साइज में तो कोई ऑप्शन नहीं आती है। तो यहाँ पे ये डाउट मैंने आपको क्लियर किया। सेकेंडली, दोनों डिवाइसेस के अंदर हमारे पास यहाँ पे I P sixty eight dust and water resistant rating आ जाती है, लेकिन इसके अंदर आता है हमारा एक ट्विस्ट। हमारा जो S22 है ये टेस्टेड है डेढ़ मीटर तक आधे घंटे के लिए, और iPhone 13 जो है ये हमारा टेस्टेड है 6 मीटर तक आधे घंटे के लिए। मतलब 4 टाइम्स ज्यादा आपको यहाँ पे प्रोटेक्शन मिल जाती है सैमसंग के COMPARISON में। मतलब दोनों फोन लेके अगर पूल साइड बैठे हैं और आपका पानी में गिर सकता है फोन, तो आप सैमसंग से ज्यादा एप्पल पर रिलाई कर सकते हैं कि यहाँ पे हमें प्रोटेक्शन थोड़ी सी ज्यादा बेटर मिल जाती है। इसके अलावा बिल्ड क्वालिटी में दोनों डिवाइसेस हमारे प्रीमियम है, टॉप नॉच है। साथ ही दोनों डिवाइसेस के अंदर आपको 5G support भी मिल जाता है, वो भी मल्टीपल बैंड्स में, ऑलमोस्ट सारे बैंड्स में। उसके साथ दोनों डिवाइसेस के अंदर आपको टॉप लेवल की यहाँ पे सिक्योरिटी भी मिल जाती है, सिक्योरिटी पैचेस भी टाइम टू टाइम आपको अपडेट्स मिलते रहते हैं। अब इसके साथ अगर आगे हम बात करें दोनों डिवाइसेस की परफॉर्मेंस के बारे में, तो आपको दोनों के अंदर ही फ्लैगशिप परफॉर्मेंस मिलती है तगड़ी वाली। मतलब Processor हमारे टॉप नॉच प्रोसेसर्स हैं। S22 के अंदर है हमारे पास Snapdragon 8 Gen 1 और एप्पल के अंदर है हमारे पास A15 Bionic chipset. दोनों के अंदर आप स्कोर यहाँ पे देख सकते हैं, S22 का हमारा आया है 8,67,000 और हमारे एप्पल का 8 लाख। तो यहाँ पे दोनों ही डिवाइसेस के अंदर आप कोई भी काम करते हैं, हैवी गेम्स चलाएं, मतलब हाई सेटिंग्स पे ग्राफिक्स को बढ़ाने के बाद, या फिर आप दोनों डिवाइसेस के अंदर कोई हैवी ऐप्स चलाएं, सारा काम आपका यहाँ पे डे टू डे वर्किंग हो या हैवी काम हो, आराम से स्मूथली दोनों डिवाइसेस के अंदर हो जाता है। अब आता है डिफरेंस की बात कि डिफरेंस एक्चुअल में आपको कहाँ पे मिलेगा। रियल लाइफ में हम बात कर रहे हैं, ऑन पेपर नहीं। रियल लाइफ में अगर मैं डिफरेंस की बात करूं तो हमारा जो ये डिवाइस है S22, इसके अंदर आपको हीटिंग फील होगी। अब यहाँ पे मैं पहले ही क्लियर कर रही हूँ, जो लोग सोचते हैं ना कि यार हम तो इतनी कोई खास गेमिंग नहीं करते हैं कि डिवाइस हमारा कोई हीट हो जाए, या फिर कुछ लोग कहते हैं कि हल्का फुल्का अगर हीट होता है तो उसमें क्या दिक्कत हो गई। क्लियरली बता रही हूँ, ध्यान से सुनिए, हल्का फुल्का हीट नहीं हो रहा है, हीटिंग इशू आ रहा है अच्छा वाला। और दूसरी बात, सिर्फ गेमिंग में नहीं कह रही हूं मैं, आपकी normal day to day life में बात कर रही हूँ कि डिवाइस के अंदर हीटिंग यहाँ पे देखी जा रही है, और सिर्फ S22 में नहीं बल्कि S22 plus में भी देखी जा रही है। अगर आप इन दोनों डिवाइसेस के अंदर थोड़ी देर का कैमरा यूज करते हैं, ब्राइटनेस को फुल 100% पे करके कोई भी छोटा मोटा भी काम करते हैं, तो आपका डिवाइस यहाँ पे हीट होता है। मतलब आप दोनों डिवाइसेस के अंदर कोई नॉर्मल काम करते हैं, आप कैमरा ऑन करके अगर इसके अंदर फोटोग्राफ्स क्लिक कर रहे हैं, उसी में डिवाइस हमारा ये इतना हीट हो जाता है कि इसको हाथ में होल्ड करना मुश्किल हो रहा है। मतलब हीटिंग हल्का फुल्की सी वार्मनेस नहीं है, अच्छी तगड़ी हीटिंग है। और अभी मैं आपको बताऊं, जब गर्मियां और ज्यादा आ जाएंगी तो बिल्कुल इसको मतलब मेरे लिए अभी होल्ड करना मुश्किल हो रहा था, मुझे समझ में नहीं आ रहा आगे जाके क्या होगा। मतलब एक तो ये डिवाइस हमारा जो पूरा मेटल की यहाँ पे आपको फ्रेमिंग मिलती है, मेटल हीट होके और ज्यादा मुश्किल हो जाता है हाथ में पकड़ना। और जैसे मैं इसके ऊपर कवर लगा के यूज करती हूँ, बॉक्स में नहीं मिलता, मैंने अपना परचेज किया है कवर, और कवर लगाने के बाद ये हो जाता है कि उसमें और ज्यादा हीट अप हो जाता है डिवाइस हमारा। कवर हटा के मेरे से वैसे ही नहीं पकड़ा जा रहा था जब मैं इसको यूज कर रही थी। मतलब ये जो डिवाइस के अंदर दिक्कत है हीटिंग की, ये normal day to day working में जो देखने को मिल रही है, ये काफी ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। और एक्चुअल मैं आपको बताऊं तो मुझे जो दिक्कत की बात लगी वो ये है कि सैमसंग का हमारा S22 हीट कर रहा है, सैमसंग का हमारा S22 plus भी हीट कर रहा है।
लेकिन हमारा सैमसंग का S22 Ultra जिसमें इन तीनों में मतलब सेम Processor है हमारा, लेकिन ये हीट नहीं कर रहा। इसके अंदर सैमसंग ने अपनी हीटिंग को अच्छे से कंट्रोल किया हुआ है और ये चीज मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। मतलब ऐसा लग रहा है कि सैमसंग नहीं चाहता कि आप ये दो डिवाइसेस खरीदो, सिर्फ उसका अल्ट्रा ही खरीदो। ये चीज एप्पल में नहीं है। एप्पल के अंदर हमारे पास iPhone 13 मिनी है या iPhone 13 है या आईफोन का 13 प्रो मैक्स है, सब में आपको सेम Processor मिलता है A15 Bionic chipset, लेकिन आपको किसी में भी, मिनी में भी, किसी के अंदर भी हीटिंग देखने को नहीं मिलती है। कोई हीटिंग इशू किसी भी डिवाइस में नहीं आ रहा, लेकिन सैमसंग में ये चीज नहीं है। अब प्रॉब्लम यहाँ आती है जब ये डिवाइस हमारा ओवर हीट होता है, उसके साथ इसके अंदर आपको थोड़ी थ्रॉटलिंग भी देखने को मिलेगी, मतलब फ्रेम ड्रॉप होंगे, आपके डिवाइस की ब्राइटनेस कम हो जाएगी। तो एक्चुअल में आपको जो वो फ्लैगशिप परफॉर्मेंस की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे COMPARISON में, वो आपकी कम हो जाती है, आप उतने अच्छे तरीके से इस डिवाइस को यूज नहीं कर पाते। साथ ही अगर अब मैं बात करूं डिवाइसेस के बैटरी बैकअप के बारे में, तो क्लियरली बता रही हूं मैं आपको, मैंने दोनों डिवाइसेस को काफी टाइम यूज कर लिया है। S22 आपका शाम तक खत्म हो जाएगा, आपको चार्ज करना पड़ेगा ही पड़ेगा। और जो हमारा आईफोन है इसके अंदर आपको बैटरी बैकअप ठीक मिल जाता है, मतलब आप इसको रात के 10-11 बजे भी अगर चेक करते हैं तो ये डिवाइस के अंदर आपको बैटरी मिल जाएगी, एक दिन आपका आराम से निकल जाता है। तो बैटरी बैकअप के हिसाब से भी हमारा एप्पल ज्यादा बेटर मुझे लगा। और दुख की बात ये है, मतलब कई लोगों को लगता है कि ठीक है शाम को चार्ज कर लेंगे। अब प्रॉब्लम यहाँ आती है कि इस डिवाइस के साथ आपको चार्जिंग भी फास्ट नहीं मिलती। जो 45 वाट की फास्ट चार्जिंग है वो आपको S22 में नहीं मिलती है, इसमें सिर्फ 25 वाट का सपोर्ट है, जो आपको चार्जर तो खैर दोनों में ही बाहर से खरीदना है। अब 25 वाट की चार्जिंग में आपको यहाँ पे टाइम लगेगा, स्लो चार्जिंग मिलती है दोनों डिवाइसेस के अंदर। तो मतलब शाम को अगर आप ऑफिस से निकलने लगे तो ऐसे नहीं कि जल्दी से 15 मिनट में या आधे घंटे में आपने इसको फुल चार्ज कर लिया, ऐसा कुछ नहीं है, आपको यहाँ पे टाइम लगेगा इस डिवाइस को चार्ज करने में। तो ये आपका मतलब एक डेली रूटीन हो जाएगा कि सुबह चार्ज किया डिवाइस को, शाम को चार्ज किया डिवाइस को, ताकि रात तक ये पहुंच पाए। तो इस चीज का ध्यान रखिए कि बैटरी बैकअप डिवाइस में आपको कम मिलता है। अब आगे बढ़ लेते हैं और बात करते हैं हम दोनों डिवाइसेस की यहाँ पे कैमरास के बारे में। कैमरास की मैं बात करूं तो आपको यहाँ पे जो सेटअप है हमारा सैमसंग के अंदर आपको मिलता है 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, उसके साथ 10 का हमारा टेलीफोटो, 12 का अल्ट्रा वाइड और उसके साथ 10 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। एप्पल के अंदर हमारे पास 12 प्लस 12 का डुअल कैमरा सेटअप आता है बैक में, उसके साथ 12 का है सेल्फी कैमरा। दोनों के अंदर आपको फ्लैगशिप कैमरास मिलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कई सारे सैंपल्स लिए, डे में भी लिए हैं, नाइट में भी लिए हैं। मैंने दोनों के अंदर वीडियोस भी ली हैं, फ्रंट में भी बैक में भी, और दोनों के अंदर जो हमें सिनेमैट मोड मिल जाता है, मतलब एप्पल सिनेमैट मोड कहता है और सैमसंग हमें अलग नाम से ये चीज देता है। लेकिन दोनों के अंदर मैंने जो डिफरेंट डिफरेंट पिक्स और वीडियोस ली हैं उनके अंदर मुझे यहाँ पे काफी बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिली। मतलब अगर आप कंपेयर करते हैं तो आपको लगेगा कि सैमसंग जो है वो हमारे थोड़े से ज्यादा पंची कलर्स दे रहा है, थोड़ी सी ज्यादा अपीलिंग पिक दे रहा है। हालांकि एप्पल ने भी अब हमें जो यहाँ पे मोड्स दिए हैं, वाइब्रेंट मोड, आप वो अगर ऑन कर देते हैं तो आपको यहाँ पे भी आप ब्राइट कलर्स के साथ, अच्छे पंची कलर्स के साथ पिक्स यहाँ पे मिल जाती हैं। पर प्रॉब्लम यहाँ आती है कि आपको कंसिस्टेंसी नहीं मिल पाती सैमसंग में। सैमसंग के अंदर क्या है कि अगर मैं एक ही जगह पे खड़ी हूँ, एक ही टाइम की पिक है, लेकिन पिक्स में यहाँ पे डिफरेंस ये देखने को मिलता है कि डायनामिक रेंज को मेंटेन नहीं कर पा रहा। कभी-कभी एक ही जगह पे सेम पिक लेने में भी सब्जेक्ट को ये डार्क कर देता है अगर बैक साइड में आपकी लाइट है, या कभी-कभी बैकग्राउंड को ये बहुत ज्यादा लाइट कर देता है। तो ये कंसिस्टेंसी यहाँ पे मिल नहीं पाती। लेकिन एप्पल के अंदर यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, आपको सेम पिक की क्वालिटी आपको मिलेगी थ्रू आउट। तो ये चीज की बात है, मतलब एक्चुअल में देखा जाए अगर आप इन्फ्लुएंसर हैं या फिर व्लॉगर हैं तो आपके लिए ये जरूरी है कि आपको एक ही टाइप की कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस मिले अगर आप इतने पैसे खर्च कर रहे हैं। तो यहाँ पे सैमसंग के अंदर जो चीज मिलनी चाहिए थी, कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस, एक स्टेडी परफॉर्मेंस, वो नहीं मिल रही है कैमरा में, लेकिन एप्पल में आपको मिल रही है। इसके साथ आगे अगर हम बात करें इन दोनों डिवाइसेस के डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे फ्लैगशिप डिस्प्ले है हमारे दोनों के अंदर। हमारे पास OLED पैनल है, मतलब एक में हमारा XDR डिस्प्ले है, दूसरे के अंदर हमारा 2x dynamic AMOLED display है। दोनों के ही डिस्प्ले हमारे फ्लैगशिप टॉप क्वालिटी के हैं। डिफरेंस मैं आपको बताती हूँ। अगर आप नॉर्मली देखते हैं दोनों डिवाइसेस को तो यहाँ पे मतलब टेस्टिंग में भी देख सकते हैं कि सैमसंग का डिस्प्ले आपको थोड़ा डल लगेगा एप्पल के COMPARISON में। लेकिन अगर यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटिंग्स में जाके आपको डिस्प्ले की सेटिंग्स में मिल जाता है यहाँ पे एक एक्स्ट्रा ब्राइटनेस। इस ये आपको बाय डिफॉल्ट देखा जाए तो ये आपको डिसेबल मिलता है, आपको खुद जाके इसको ऑन करना पड़ेगा। आप इसको ऑन करते हैं और उसके बाद अगर मैं अभी टेस्ट लूं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कितना ज्यादा ब्राइट कर देता है हमारे डिवाइस को, डिस्प्ले को। मतलब एप्पल से भी ज्यादा अब आपका ये वाला डिस्प्ले हमारा ब्राइट हो गया, बढ़िया है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ आती है कि अगर आप ये एक्स्ट्रा ब्राइटनेस को ऑन करते हैं, जो कि, कि आप अगर सनलाइट में खड़े हैं तो ये ऑन आपको करनी ही पड़ेगी, सनलाइट में खड़े होके तो ये एक्स्ट्रा डल लग रहा है, वरना सैमसंग का डिस्प्ले नॉर्मली अगर आप यूज करते हैं तो आपने यहाँ पे जैसे ही धूप में गए, आपको ब्राइटनेस चाहिए थी अच्छी, तो आपने एक्स्ट्रा ब्राइटनेस डिस्प्ले को ऑन किया। तो आप जैसे इसको ऑन करते हैं पांच मिनट के अंदर ही एक तो आपकी बैटरी काफी ज्यादा लगने लग जाएगी, उसके साथ आपका डिवाइस जो है वो ज्यादा हीटअप हो जाएगा, तो आपके लिए इसको होल्ड करके यूज करना ही मुश्किल हो जाएगा। मतलब ये जो चीज दी गई है ये चीज मुझे अच्छी नहीं लगी। एक्स्ट्रा ब्राइटनेस ऑन करे बगैर आपको बाहर धूप में खड़े हुए ये डिवाइस यूज करने में मजा नहीं आएगा, डल लगेगा डिस्प्ले। लेकिन ऑन करके जब बढ़िया हो जाएगा जिसमें आप यूज कर सके तो उसमें ये डिवाइस होल्ड करना मुश्किल हो जाएगा। ये एप्पल के अंदर आप मैक्सिमम ब्राइटनेस करो, नॉर्मली एक ही मोड है और कोई एक्स्ट्रा ऑन करने का मोड नहीं है, उसको ऑन करो, उसी में आपको सब कुछ नजर आएगा, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, ना ही डिवाइस हमारा हीट अप होगा। इसके साथ वैसे आपको रिफ्रेश रेट की मैं बात करूं तो सैमसंग के अंदर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, बढ़िया है, स्मूथ लगेगा आपको डिवाइस यूज करने में। एप्पल में हमारा 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूंगी आप खुद जाओ एप्पल स्टोर में, वहां जाके इस फोन को यूज करके देखो।
एक्चुअल में आपने ये चीज कई जगह सुनी होगी, बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने भी इन दोनों को कंपेयर किया है या इसके ऊपर वीडियो बनाया है iPhone 13 पे, उन्होंने बताया ही होगा कि एप्पल का जो एक्सपीरियंस है, जो एप्पल की ऑप्टिमाइजेशन है, वो हमारी इतनी स्मूथ निकल के आती है, एनिमेशन इतने अच्छे लगते हैं कि आपको फील नहीं होगा कि आप 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट पे वर्क कर रहे हो, आपको ये स्मूथ लगेगा। तो दिया है 60 हर्ट्ज का, 120 देना चाहिए था, नहीं दिया, गलत बात है, लेकिन यूज करने में आपको एक्सपीरियंस अच्छा वाला ही मिल जाता है। इसके साथ आगे अगर हम बात करें दोनों डिवाइसेस के ऑडियो आउटपुट के बारे में, तो दोनों में ही आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं और काफी लाउड और क्लियर साउंड मिल जाती है। टेस्टिंग में मैंने देखा कि दोनों के अंदर ही अबव एवरेज हमारे परफॉर्म कर रहे थे, तेज साउंड हमें मिल रही थी, क्लियर साउंड हमें मिल रही थी। जनरली जो साउंड एक्सपीरियंस है वो एप्पल का ज्यादा बेटर इसीलिए निकल के आता है क्योंकि इसके अंदर जो हमारे डुअल स्पीकर्स है उनका डिस्ट्रीब्यूशन काफी अच्छा है, तो आपको एक्चुअल में जो एक्सपीरियंस मिलता है दोनों स्पीकर से वो थोड़ा ज्यादा बेटर हो जाता है। वैसे सैमसंग का भी साउंड एक्सपीरियंस अच्छा है, बट एप्पल का थोड़ा सा और बेटर हो जाता है। सो गाइस, ये था हमारा COMPARISON इन दोनों डिवाइसेस का, जिसमें हमने रियल लाइफ में देखा कि एक्चुअल में क्या डिफरेंस आ रहा है। मतलब सैमसंग के अंदर यहाँ पे रिफ्रेश रेट आपको अच्छा मिल रहा है, उसके साथ आपको कैमरा अच्छा मिल रहा है, लेकिन फिर भी हमारा जो एप्पल है वो क्लियरली विनर है, क्योंकि इसके अंदर आपको पहली बात कोई हीटिंग देखने को नहीं मिल रही है, कोई थ्रॉटलिंग देखने को नहीं मिल रही है, ब्राइटनेस के अंदर आपको अलग से यहाँ पे एफर्ट करने की जरूरत नहीं है, नॉर्मली आप यूज कर सकते हैं, और उसके साथ आपको एक कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस मिल रही है जिसपे मतलब आप रिलाई कर सकते हैं। सैमसंग पे यहाँ पे हमें हीटिंग काफी ज्यादा मिल रही है, उस पर कोई वर्क नहीं किया गया, जबकि अल्ट्रा पे किया है लेकिन इस पे नहीं किया गया। उसके बाद ऐसा हीटिंग है कि मतलब आपके लिए हाथ में होल्ड करना भी डिवाइस को मुश्किल होता जा रहा है। उसके साथ कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस नहीं है, ना ही कैमरा में ब्राइटनेस को लेके भी आपके लिए दिक्कत रहेगी, बैटरी बैकअप भी डिवाइस का हमारा इतना अच्छा निकल के नहीं आता है। तो मेरी ओपिनियन के हिसाब से आपको iPhone 13 के लिए जाना चाहिए, वो आपके लिए ज्यादा बेटर है। सो आई होप आपके यहाँ पे डाउट क्लियर हो गए होंगे सारे। जल्द आपको मिलेंगे और भी वीडियोस जो आप मांग रहे थे काफी टाइम से मेरे चैनल पे, तो फटाफट से चैनल को जाके करें सब्सक्राइब। अगर नोटिफिकेशन नहीं आ रही है तो आप मेरे चैनल पे वीडियोस को जाके देख सकते हैं, मैंने कई सारे वीडियो डाल दिए हैं, आगे और भी मजेदार वीडियोस आते रहेंगे। सो अभी के लिए बाय बाय।